Hello friends, welcome back to Engineers Cooking और मैं हूं आपका दोस्त विनीत कुमार। तो आज के वीडियो में आपके लिए मिल्क केक बनाने वाला हूं बहुत ही आसान तरीके से। घर पे इसको कैसे रेडी करें, जो चीज़ें अभी आपके घर में पड़ी हुई हैं सिर्फ उन्हीं चीज़ों से इसको कैसे रेडी करें। तो आपने देखा Engineers Cooking बहुत ही आसान तरीके से रेडी करना सिखाता है आपको। तो आप मेरे वीडियो देख के आप कुछ भी कुकिंग कर सकते हैं, कोई भी कुकिंग कर सकता है। तो आज मैं मिल्क केक आपको बना के दिखाऊंगा बहुत ही आसान तरीके से। इसको कैसे रेडी कर रहा हूँ मैं, बहुत ही कम चीज़ों से इसको मैंने रेडी किया। तो मैं चाहता हूं कि आप मेरा वीडियो एंड तक देखें। तो जिन लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उन लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो एंड तक देखें, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो फ्रेंड्स, दानेदार मिल्क केक बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 2 लीटर फुल क्रीम मिल्क लिया है। आपको गाय का दूध लेना है या भैंस का दूध लेना है या पैकेट वाला फुल क्रीम मिल्क लेना है, आप कोई सा मिल्क यूज कर सकते हैं। इसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए आपको। कुछ लोग कहते हैं गाय का दूध से मिल्क केक रेडी करेंगे, तो मैं आप लोगों को स्पेशली ये सजेशन दूंगा कि आप कोई सा दूध यूज कर सकते हैं। और दूध को हम गर्म होने के लिए रख देंगे। दो चीज़ों का ध्यान रखना है यहाँ पर, आपको दूध को लगातार चलाते रहना है और गैस को तेज़ रखना है। स्टार्टिंग में गैस को काफ़ी तेज़ रखना है और लगातार चलाते हुए जिस तरीके से हम मावा रेडी करते हैं तो दूध को हमें हाफ कर लेना है जला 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 के। तो अपने दूध को लगातार जलाते हुए आप देख सकते हैं हमारी जो क्वांटिटी है तो लगभग हाफ हो गई है। 2 लीटर दूध 1 लीटर के लगभग रह गया है। अभी हमें इसको और जलाना है। उससे पहले क्या करना है, इसको फाड़ना पड़ता है। अगर मिल्क केक रेडी करना है तो इसको फाड़ने के लिए इसमें आप फिटकरी यूज कर सकते हैं। मैं यूज़ कर रहा हूँ नींबू का रस। नॉर्मली मार्केट में हलवाई लोग फिटकरी यूज करते हैं और यहाँ पर नींबू के रस को ऐड करने का जो तरीका है वो मैं आपको बता देता हूँ। धीरे धीरे ऐड करना है, थोड़ा थोड़ा, आधा चम्मच के लगभग ऐड करना है। और आधा चम्मच ऐड करने के बाद लगभग इसको 4 से 5 मिनट तक लगातार चलाते रहना है। उसके बाद देखिए आप कि दूध फटना स्टार्ट हुआ या नहीं हुआ, तो फिर आधा चम्मच ऐड कीजिए और इसके बाद 2-3 मिनट तक फिर चलाइए, फिर दूध को पकाइए। एक चीज़ का ध्यान रखना है आपको, नींबू का रस ज़्यादा ऐड ना करें वरना हमारा जो मिल्क केक है वो खट्टा हो जाएगा और वो खाने में टेस्टी नहीं लगेगा। और दूसरी चीज़, दूध को एक साथ नहीं फाड़ना होता है वरना हमारा दूध से पनीर बन जाएगा, तो उसको धीरे धीरे फाड़ना होता है। एक्चुअली उसमें हल्के हल्के दाने डालने के लिए ना, तो नींबू के रस को धीरे धीरे ऐड करना होता है। तो लगभग 10 मिनट के बाद आप देख सकते हैं हमारा जो दूध था वो काफ़ी गाढ़ा हो गया और इसमें दाने भी पड़ गए। इससे ज़्यादा दाने आपको नहीं डालने हैं। इससे ज़्यादा यदि आप दाने डालेंगे तो आपका जो मिल्क केक है वो पनीर जैसा हो जाएगा।
और सिर्फ यहाँ पर इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि आपको लगातार इसको चलाते रहना है। तो आप देख सकते हैं हमारे जो मिल्क केक की क्वांटिटी थी, मावा की क्वांटिटी थी, वो 1/4 रह गई है। तो ये लगभग 2 लीटर दूध मैंने यूज किया था इसमें, तो ये लगभग 500 ग्राम के लगभग रह गया। अब इसमें 100 ग्राम के लगभग मैं चीनी ऐड करूँगा। चीनी की जो क्वांटिटी रखनी है आपको 100 ग्राम रखनी है या 150 ग्राम रखनी है, इससे ऊपर नहीं रखनी है। थोड़ा सा इलायची पाउडर, और इसको हम फिर से पकाएंगे क्योंकि चीनी को ऐड करते ही क्या है, हमारी चीनी घुलती है तो काफ़ी लिक्विड हो जाता है। तो इसको लगातार चलाते हुए हम फिर से पकाएंगे। तो फ्रेंड्स अभी इसको 5 से 6 मिनट लगातार चलाते हुए हमें और पकाना पड़ेगा। उसके बाद हमारा जो मावा है वो मिल्क केक की फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा, काफ़ी गाढ़ा हो जाता है। और यहाँ पर एक मैं ट्रिक बता रहा हूँ, इसको बहुत ही स्वादिष्ट बनाने के लिए, थोड़ा सा बाज़ार जैसा बनाने के लिए, इसमें क्या है कि 1 से 2 चम्मच आप देसी घी ऐड कर लीजिए। उससे क्या होगा कि इसमें जो इसका स्वाद है बिल्कुल स्वाद चेंज हो जाएगा, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ जाएगा इसमें। तो 2 चम्मच के लगभग देसी घी ऐड करेंगे और उसके बाद इसको लगातार चलाते हुए हम 3 से 4 मिनट और पकाएंगे। देसी घी की जो क्वांटिटी है ना, आपको 2 से 3 चम्मच ही यूज़ करना है, उससे ज़्यादा यूज़ नहीं करना है। यदि आप चाहें तो देसी घी नहीं भी यूज़ कर सकते हैं। और इसको हम लगभग 2 से 3 मिनट और पकाएंगे। तो मिल्क केक को बनाने में आपको लगभग 1 से 1.5 घंटा लगता है। यदि आप बनाने की सोच रहे हैं तो इतना टाइम आपको लेके चलना पड़ेगा, मिनिमम 1 घंटा तो लगेगा ही आपको। और हमारा जो मिल्क केक है वो बन के रेडी हो गया। अब इसको एक कोई भी बर्तन है आपके पास, कोई भी, मेरे पास केक टिन है, तो उसमें थोड़ा सा घी डालेंगे और उसको अच्छी तरह से ग्रीस करेंगे और अपना जो हमने मिल्क केक रेडी किया है वो डाल देंगे। आपने देखा होगा मार्केट में 2 तरीके का मिल्क केक मिलता है, एक वाइट मिलता है, एक हल्का सा ब्राउन मिलता है। तो मैं आपको बता देता हूँ इसको ब्राउन कैसे करते हैं वो लोग। तो सबसे पहले अपने हम मिल्क केक को एक केक टिन या जिस बर्तन में आप रखना चाहें निकाल लेंगे और उसको उसकी सरफेस को प्लेन कर देंगे और इसके बाद इसको हम कवर कर देंगे अच्छी तरह से। और कोई भी आप टॉवल, कंबल या कोई भी काफ़ी मोटी चीज़ लीजिए जिसमें हीट, जो इसके अंदर मिल्क केक के अंदर जो हीट है वो अंदर ही रहनी चाहिए, बाहर ना निकले। और ये ठंडा होने में कम से कम 4 से 5 घंटे लगाए। तो इसको अच्छी तरह से कवर करके रखना होता है 4 से 5 घंटे के लिए।
और हो सके तो इसके ऊपर आप कोई पत्थर या कुछ भी रख दीजिए। मैं चकला रख देता हूँ इसके ऊपर से। और लगभग 4 से 5 घंटे के बाद इसको खोलना है, इसको इससे पहले नहीं खोलना है। तो लगभग 4-5 घंटे बाद आप देखिए हमारा जो मिल्क केक है बन के रेडी हो गया है। तो इसको साइड से हम चाकू या चम्मच की हेल्प से साइड से फ्री कर लेंगे। और यहाँ पर जो मिल्क केक मैंने रेडी किया है ये उतना ब्राउन नहीं हुआ है, क्योंकि एक्चुअली घर में उतना हम नहीं कर पाते हैं, मगर स्वाद जो है बिल्कुल मार्केट जैसा ही है। मैं तो कहूँगा मार्केट से भी स्वादिष्ट है, क्योंकि ये बिल्कुल देसी चीज़ों से रेडी किया है हमने, बिल्कुल देसी घी से रेडी किया है इसको। तो फ्रेंड्स, हमारा जो मिल्क केक बन के रेडी हो गया है, आप देख सकते हैं देखने में कितना सुंदर लग रहा है, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। इसको मैं काट के दिखाता हूँ आपको कितना दानेदार बना है ये। तो मिल्क केक को आप किसी तरीके से काट सकते हैं। कुछ लोग लंबा मिल्क केक काट देते हैं, कुछ बराबर पीस कर देते हैं, तो आप किसी तरीके से काट सकते हैं। आप देख सकते हैं कितना दानेदार है ये, देखिए मैं आपको पास से दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं कितना दानेदार मिल्क केक बना है और बहुत ही स्वादिष्ट बना है ये। आप एक बार बना के देखिए और फिर कमेंट्स करके बताइए कि आपको मिल्क केक पसंद आया या नहीं आया। तो इसके आप छोटे-छोटे पीसेस भी कर सकते हैं। और इसको ड्रेसिंग के लिए इस पर हरा पिस्ता रख सकते हैं आप, काजू बादाम जो आप चाहें वो आप रख सकते हैं। इसको आप इसको सजा के कहीं प्रेजेंट करना है तो प्रेजेंट भी कर सकते हैं, आप देख सकते हैं। तो मैं एक पीस निकाल के आपको दिखाता हूँ इसके दानेदार, कितना दानेदार मिल्क केक रेडी हुआ है। तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज़ एक बार बना के ज़रूर देखिए और कमेंट्स करके बताइए। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसी तरीके से मेरे वीडियो देखते रहिए। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलता हूँ मैं आपसे। Thank you.